नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरकारी स्कूलों में नया शैक्षणिक सत्र शुरू, ग्यारह माह का होगा सत्र। राज्य के सरकारी स्कूलों में नए शैक्षणिक सत्र की पढ़ाई शुरू हो गई है। नया सत्र पहली जुलाई से ही शुरू होना था, लेकिन एक जुलाई को रथ यात्रा को लेकर अवकाश होने के कारण पढ़ाई शनिवार दो जुलाई से शुरू हुई। बता दें, राज्य सरकार ने कोरोना को लेकर स्कूलों के लंबे समय तक बंद रहने के कारण पिछले शैक्षणिक सत्र की अवधि तीन माह के लिए बढ़ा दी थी। सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से सात के बच्चों की वार्षिक परीक्षा छः से पंद्रह जून तक हुई थी। संकुल स्तर पर बच्चों के उत्तर पुस्तिकाओं की जांच होने के बाद स्कूलों में बच्चों को रिपोर्ट कार्ड देकर नए सत्र की शुरुआत की गई। हालांकि कुछ स्कूलों में अभी रिजल्ट जारी किया जाना बाकी है, फिर भी वहां भी नए सत्र की पढ़ाई शुरू कर दी गई है। Jharkhand में आने वाले तीन दिन में अच्छी बारिश होगी, ऐसा सोमवार को Jharkhand और आसपास के इलाके में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने की वजह से होगा। इसका असर राज्य भर में दिखेगा और कुछ जगहों पर भारी बारिश भी संभव है। मौसम केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि Jharkhand में अभी जमशेदपुर से होकर दीघा की ओर मानसून हवा का बहाव हो रहा है। वहीं बांग्लादेश में बना साइक्लोनिक सर्कुलेशन दक्षिण Jharkhand में कायम है, जिसके प्रभाव से कोल्हान प्रमंडल और राज्य के मध्य भाग में रांची समेत आसपास के अन्य जिलों में कुछ जगहों पर भारी से भारी बारिश, कई स्थान पर अच्छी बारिश हुई। सीएम Hemant आज एक सौ चौहत्तर लोगों को सौंपेंगे सरकारी नौकरी का नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार चार जुलाई को धनबाद आएंगे। रणधीर वर्मा स्टेडियम में आयोजित समारोह में भाग लेंगे। समारोह में होकर योजनाओं का शिलान्यास तथा उद्घाटन करेंगे। साथ ही लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण तथा नियुक्ति पत्र का वितरण करेंगे। बता दें, एक सौ चौहत्तर व्यक्तियों को सरकारी नौकरी व कौशल विकास योजना से नौकरी का नियुक्ति पत्र देंगे। जिला प्रशासन ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। शनिवार को डीसी संदीप कुमार और एसएसपी संजीव कुमार ने जिला के आला अधिकारियों के साथ कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया और तैयारियों की जानकारी ली, आवश्यक निर्देश भी दिए। हेमंत सोरेन की भतीजी ने की अपील, द्रौपदी मुर्मू को वोट दे। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की चचेरी बहन जयश्री सोरेन ने कहा है कि द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति पद के लिए पहली महिला आदिवासी प्रत्याशी है। जनजातीय समाज की महिला प्रत्याशी देश की प्रथम नागरिक बने, इसके लिए Jharkhand मुक्ति मोर्चा के सभी विधायकों और सांसदों को उनको वोट करना चाहिए। जयश्री सोरेन दुर्गा सोरेन सेना की चेयरपर्सन हैं। बता दें, सोरेन परिवार की वह पहली शख्स है जिन्होंने खुलकर द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में वोट देने की अपील की है। जयश्री सोरेन की मां सीता सोरेन खुद झामुमो की विधायक हैं। जयश्री सोरेन का यह बयान द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand आने से एक दिन पहले आया है।
केंद्र की महत्वाकांक्षी योजनाओं के लिए चुने गए Jharkhand के छह शहर। Jharkhand के छह शहरों को केंद्र की महत्वाकांक्षी नगर वन या शहरी वन योजना के तहत चुना गया है। बता दें 9 जुलाई से शुरू होने वाली इस योजना के तहत देश के पचहत्तर शहर में बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण किया जाएगा। एक वन अधिकारी ने इस बारे में जानकारी देते हुए बताया है कि Jharkhand के छह शहर जहां पर योजना शुरू की जा रही है, उनमें रांची, बोकारो, धनबाद, हजारीबाग, जमशेदपुर और गिरिडीह शामिल है। कैपा Jharkhand के अतिरिक्त प्रधान मुख्य वन संरक्षण संजीव कुमार ने बताया कि Jharkhand के छह शहर नगर वन योजना के तहत चुने गए देश के पचहत्तर शहरों में से हैं। Jharkhand के सरकारी विद्यालय हरा और सफ़ेद से होंगे चकाचक। राज्य के सरकारी विद्यालयों में बदलाव किया जा रहा है। बच्चों के नए ड्रेस कोड के साथ साथ अब विद्यालय के भवन भी सफ़ेद और हरे रंग के चकाचक किए जाएंगे। इसे लेकर कार्रवाई शुरू की जा चुकी है। बता दें, राज्य के करीब पैंतीस हजार सरकारी विद्यालयों के भवन को हरा और सफ़ेद रंग से दोबारा रंगा जा रहा है। वहीं इन विद्यालयों में पढ़ने वाले करीब बयालीस लाख विद्यार्थियों के लिए इसी सत्र से नए रंग के पोशाक भी दिए जा रहे हैं। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के कक्षा छः से बारहवीं तक छात्रों का पैंट हरा और सफ़ेद होगा। एक शर्ट हरा रंग का भी दिया जाएगा। वहीं छात्राओं की सलवार हरा और सूट सफ़ेद होगा और हरे रंग का दुपट्टा होगा। शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए 10 जुलाई तक आवेदन करने का मौका। इस साल के राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए जो शिक्षक अभी तक ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सके हैं, उनके लिए अभी भी मौका है। बता दें, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने वर्ष 2022 के राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए ऑनलाइन आवेदन की समय सीमा एक बार फिर बढ़ा दी है। अब शिक्षक 10 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। सबसे पहले इसके लिए समय सीमा 20 जून निर्धारित की गई थी, बाद में इसे 30 जून तक बढ़ाया गया था। अब इसकी अंतिम समय सीमा 10 जुलाई कर दी गई है। शिक्षक portal national award to teacher dot education dot G O V dot in पर स्वयं ऑनलाइन नामांकन कर सकेंगे। Jharkhand में जमीन रजिस्ट्री अब चेक लिस्ट के आधार पर। Jharkhand में अब जमीन की रजिस्ट्री विभाग द्वारा तैयार चेक लिस्ट के आधार पर की जाएगी। चेक लिस्ट के अनुसार सबसे पहले खतियान की सत्यापित कॉपी देखी जाएगी। अगर खतियान की सत्यापित कॉपी उपलब्ध नहीं हो तो भी रजिस्ट्री के लिए वैकल्पिक दस्तावेज का रास्ता अपनाया गया है। इस संबंध में राज्य के निबंधन महानिरीक्षक विप्रा भाल ने भूमि निबंधन को लेकर सभी उपायुक्तों सह जिला निबंधकों को निर्देश दिया है। उन्होंने सभी अवर निबंधकों को कार्यालय में निबंधन के लिए चेक लिस्ट उपलब्ध कराने को कहा है। विभाग की ओर से आठ बिंदुओं पर चेक लिस्ट तैयार की गई है। इसी चेक लिस्ट के आधार पर जमीन का निबंधन कार्य होगा। इसमें जमीन के निबंधन के पूर्व दस्तावेज का मिलान चेक लिस्ट से किया जाएगा। इसके बाद ही रजिस्ट्री की जाएगी।
झामुमो का भाजपा पर करारा प्रहार। राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू Jharkhand दौरे पर आ रही हैं। वो पक्ष विपक्ष के कई नेताओं से मिलकर समर्थन मांगेंगी। बता दें, द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाना बीजेपी का मास्टर स्ट्रोक माना जा रहा है। राजनीतिक पंडितों का तो यह भी कहना है कि इसके ज़रिए बीजेपी आदिवासी वोटों की सेंधमारी करने की कोशिश में है। इसमें Jharkhand भी शामिल है। आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष बाबूलाल मरांडी ने भी झामुमो को द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देने को कहा था। भाजपा के कई नेताओं ने आलाकमान के इस फैसले को आदिवासियों का सम्मान बताया है। पारा शिक्षकों के लिए आकलन परीक्षा लेने की तैयारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने पारा शिक्षक की आकलन परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। इसको लेकर जैक ने Jharkhand शिक्षा परियोजना से पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्र के सत्यापन की जानकारी मांगी है। जिन पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्र सत्यापन की प्रक्रिया पूरी हो गई है, वही आकलन परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। बता दें, राज्य में कुल इकसठ हज़ार एक सौ अड़तालीस पारा शिक्षक कार्यरत हैं। इनमें से चौदह हज़ार बयालीस पारा शिक्षक टेट सफल हैं। टेट सफल शिक्षक आकलन परीक्षा में शामिल नहीं होंगे। वहीं सैंतालीस हज़ार सोलह शिक्षकों को आकलन परीक्षा में शामिल होना होगा। इनमें से लगभग पच्चीस हज़ार शिक्षकों के प्रमाण पत्र सत्यापन की प्रक्रिया पूरी हो गई है। Jharkhand शिक्षा परियोजना ने जिलों को प्रमाण पत्र सत्यापन की प्रक्रिया जल्द पूरी करने को कहा है। 12 जुलाई को पीएम मोदी संताल परगना को देंगे हजारों करोड़ की सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 जुलाई को देवघर आने वाले हैं, जहां वो देवघर एयरपोर्ट के उद्घाटन समारोह में शामिल होंगे। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी देवघर समेत पूरे संताल परगना को हजारों करोड़ की सौगात देने वाले हैं। साथ ही साथ प्रधानमंत्री दर्जनों स्वीकृत केंद्रीय योजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे। वहीं कई बड़ी योजनाओं का उद्घाटन भी करने वाले हैं। जानकारी के अनुसार देवघर से प्रधानमंत्री संताल परगना के पाँच व बांका जिले के लिए गैस पाइपलाइन योजना का शिलान्यास करेंगे। Jharkhand में रिकॉर्ड रिजल्ट के बावजूद इंटर में पचपन हजार विद्यार्थी घटे। जैक ने दसवीं और बारहवीं की परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है। Jharkhand में इंटर का रिजल्ट पिछले 22 सालों में सबसे बेहतर हुआ है। इसके बावजूद भी इंटर पास करने वाले विद्यार्थियों की संख्या लगभग पचपन हजार घट गई है। बता दें, साल 2021 की तुलना में बारहवीं पास करने वाले छात्रों की संख्या में कमी आई है। वर्ष 2021 की इंटर की परीक्षा में दो लाख छियानवे हज़ार आठ सौ तेरह परीक्षार्थी सफल हुए थे, जबकि इस वर्ष दो लाख इकतालीस हज़ार सात सौ छियासी परीक्षार्थी सफल हुए हैं। गुमला में नकली खाद बेचने के आरोपी गिरफ्तार। गुमला शहर के मेन रोड स्थित गुमला कृषि क्रांति के संचालक गोपाल साबू एवं अनिरुद्ध साबू को नकली खाद और बीज बेचने के आरोप में गुमला के पुलिस ने गिरफ्तार कर रविवार को जेल भेज दिया। इस मामले में एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल और थाना प्रभारी मनोज कुमार ने इस बात की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि पुलिस को 2 जुलाई को गुप्त सूचना मिली थी कि दुंदुरिया स्थित बैंक कॉलोनी में कुछ लोगों द्वारा नकली खाद बीज की पैकिंग कर बिक्री करने के अवैध रूप से कार्य किया जा रहा है। dumka के स्कूल को स्वच्छता के सभी कैटेगरी में पाँच स्टार। dumka जिला अंतर्गत जरमुंडी प्रखंड के डुमरथर विद्यालय ने संसाधनों की कमी के बीच आपसी सहयोग से जिला स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हुए स्वच्छता के सभी पैमानों पर पाँच स्टार रेटिंग प्राप्त किया है। विद्यालय में बाल संसद के प्रधानमंत्री मुन्नी कुमारी की अगुवाई में स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार मिलने पर विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया गया। समुदाय अभिभावकों द्वारा शिक्षक एवं सभी विद्यार्थियों के प्रति आभार व्यक्त किया गया। सीएम Hemant ने बेटियों पर आधारित गीत गाने पर मेधा श्रीराम डाल्टन को दी बधाई। पलामू की लोक गीतों से मुंबई के फिल्मी गीतों तक के सफर में मशहूर हो चुकी मेधा श्रीराम डाल्टन को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ट्विटर पर बधाई दी है। सीएम ने मेधा को बधाई तब दी जब मेधा ने बेटियों पर आधारित अपनी गीत को अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर की। ट्विटर पर सीएम की नज़र इस गीत पर पड़ी तो उसे सुनकर काफ़ी खुश हुए। उसके बाद उन्होंने मेधा को बधाई दी। सीएम के रिएक्शन से खुश मेधा ने धन्यवाद दिया। पीएम मोदी गतिमान एक्सप्रेस की करेंगे घोषणा। पीएम नरेंद्र मोदी आगामी 12 जुलाई को बाबा नगरी सहित संथाल परगना को हजारों करोड़ की योजना का सौगात देने वाले हैं। देवघर एयरपोर्ट के उद्घाटन समारोह के दौरान पीएम मोदी अन्य योजनाओं के साथ साथ देवघर से वाराणसी के लिए नई ट्रेन की घोषणा कर सकते हैं। वहीं जसीडीह जंक्शन को गांधीनगर और बनारस रेलवे स्टेशन की तर्ज पर वर्ल्ड क्लास स्टेशन बनाया जाएगा। पीएम मोदी के स्वागत के लिए होगा खास। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 12 जुलाई को देवघर आगमन को ऐतिहासिक बनाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। अहमदाबाद की तर्ज पर यहाँ भी प्रधानमंत्री के रोड शो की तैयारी की जा रही है। प्रधानमंत्री ग्यारह ज्योतिष लिंग के दर्शन कर चुके। देवघर में बाबा के दर्शन के बाद उनका सभी बारह ज्योतिष लिंग के दर्शन व पूजन पूरे हो जाएंगे। बता दें 12 जुलाई को पटना में बिहार विधानसभा के शताब्दी समारोह में शिरकत करने के बाद पीएम सीधे देवघर एयरपोर्ट पहुंचेंगे। देवघर एयरपोर्ट के टर्मिनल परिसर में ही उद्घाटन समारोह का आयोजन होगा। बाबा मंदिर में शीघ्र दर्शनम प्रवेश की नई व्यवस्था शुरू। बाबा मंदिर में शीघ्र दर्शनम प्रवेश की नई व्यवस्था शुरू कर दी गई है। शनिवार को काउंटर खुलने पर नए सिस्टम के तहत स्मार्ट प्रवेश कार्ड जारी करना शुरू किया गया। इसका मंदिर प्रबंधक प्रकाश मिश्र ने एक घंटे तक ट्रायल किया। ट्रायल पूरी तरह से सफल रहने के बाद अब इस व्यवस्था को रविवार को पूरी तरह लागू कर देने का निर्णय लिया गया।
पहले दिन ट्रायल के तौर पर तेरह सौ बयालीस श्रद्धालुओं का स्मार्ट प्रवेश कार्ड उपलब्ध कराया गया। कार्ड को एंट्री गेट में डालते ही दो सेकंड के लिए गेट खुलता है। नए सिस्टम के चालू होने की पूरी रिपोर्ट मंदिर प्रभारी सहित डीसी को भेज दी गई है। आईएएस Jharkhand प्रशासनिक सेवा के बयालीस अफसर बनेंगे। Jharkhand प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों को भारतीय प्रशासनिक सेवा में प्रोन्नति के लिए हर वर्ष समय से तैयारी नहीं होने का खामियाना अधिकारियों को भुगतना होता है और कई बार दो वर्षों के बाद ही प्रोन्नति मिल पाती है। बता दें, इस वर्ष भी उन्नीस, दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस की रिक्तियों के विरुद्ध अधिकारियों को आईएएस में प्रोन्नति मिल रही है। हालाँकि संघ लोक सेवा आयोग इस व्यवस्था को अब नियमित करना चाहता है। तीन वर्षों के रिक्तियों के एवज में इस वर्ष कार्मिक विभाग की ओर से 120 अधिकारियों के नाम भेजे गए हैं। इनमें से बयालीस को प्रोन्नति मिलने के आसार हैं। बीएड कॉलेज में बड़े पैमाने पर धांधली, जाँच के लिए इंस्पेक्टर नियुक्त। राजभवन विभिन्न विश्वविद्यालयों के अंगीभूत कॉलेजों की जाँच करा रहा है। इनमें बीएड कॉलेज प्रमुख हैं। राज्यपाल रमेश बैस के आदेश पर यहां जाँच हो रही है। जाँच टीम में राजभवन के पदाधिकारी के अलावा संबंधित विश्वविद्यालय के भी एक पदाधिकारी शामिल होते हैं। राजभवन में कॉलेजों की जाँच के लिए पहली बार यूनिवर्सिटी इंस्पेक्टर की नियुक्ति की है। दरअसल राज्यपाल को अंगीभूत कॉलेजों तथा बीएड कॉलेजों में कई अनियमितता की शिकायत विभिन्न ज्ञापनों के माध्यम से मिली है। राष्ट्रपति चुनाव के चक्रव्यूह में यशवंत सिन्हा। यशवंत सिन्हा की राजनीतिक कर्मभूमि Jharkhand रही है। बता दें, पहले रांची विधानसभा और उसके बाद हजारीबाग संसदीय क्षेत्र से उन्होंने बड़ा और सफल राजनीतिक सफर तय किया है। एक मायने में हजारीबाग और यशवंत सिन्हा एक दूसरे के पर्याय रहे हैं। बतौर विपक्ष के साझा प्रत्याशी वे राष्ट्रपति पद की दौड़ में हैं, लेकिन वे अपने ही प्रदेश में पिछड़ते नजर आ रहे हैं। राष्ट्रीय स्तर पर उन्हें कांग्रेस और एनडीए का साथ मिल रहा है, लेकिन Jharkhand में कांग्रेस और राजद के साथ मिलकर सरकार चला रहे Jharkhand मुक्ति मोर्चा का झुकाव द्रौपदी मुर्मू की ओर है। Jharkhand में होगा टीबी का सटीक उपचार। टीबी के मरीजों के लिए रिम्स में कल्चर और ड्रग सेंसिटिविटी टेस्ट के लिए जल्द ही बीएसएल तीन लैब का निर्माण किया जाएगा। दो वर्ष पूर्व ही बीएसएल तीन लैब के निर्माण का फंड रिलीज कर दिया गया था, पर इस लैब के निर्माण कार्य को शुरू करने की अनुमति नहीं दी गई थी। शुक्रवार को स्वास्थ्य विभाग ने बीएसएल तीन लैब के निर्माण कार्य को शुरू करने की लिखित अनुमति दे दी है। लैब के निर्माण के बाद रिम्स में कल्चर और ड्रग सेंसिटिविटी टेस्ट करना मुमकिन हो जाएगा।
नौसेना में 2800 अग्निवीर एसएसआर की वैकेंसी। बारहवीं पास करके भारतीय नौसेना में शामिल होने के इच्छुक युवाओं के लिए बेहतरीन मौका है। बता दें, भारतीय नौसेना में अग्निपथ स्कीम के तहत अग्निवीर भर्ती 2022 के रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया 1 जुलाई से शुरू हो गई है, जबकि आवेदन प्रक्रिया 15 जुलाई से शुरू होगी और आवेदन की अंतिम तिथि 22 जुलाई है। भारतीय नौसेना ने अग्निवीर एसएसआर भर्ती 2022 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इसके लिए अविवाहित पुरुष और महिला अभ्यर्थी आवेदन कर सकती हैं। नोटिफिकेशन के अनुसार अग्निवीर एसएसआर की कुल 2800 वैकेंसी है। इसमें महिला अभ्यर्थियों के लिए 560 वैकेंसी है। श्रावणी मेला का जायजा एसपी और डीसी ने लिया। देवघर में श्रावणी मेला की तैयारियां अंतिम दौरे में है। रविवार को देवघर के कांवरिया पथ का जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन ने संयुक्त रूप से पैदल मार्च का निरीक्षण किया। बता दें, देवघर डीसी मंजूनाथ भयंत्री, देवघर एसपी सुभाष चंद्र जाट और सभी विभागों के पदाधिकारियों ने बिहार Jharkhand बॉर्डर दुम्मा से कार्यक्रम की निरीक्षण कार्यक्रम की शुरुआत की। इस दौरान श्रावणी मेला उद्घाटन स्थल का भी निरीक्षण किया गया। धन्यवाद।